नमस्कार, इस बार नेस्कॉम का टेक्नोलोजी और लीडर्सिप फोरम मेरी दुरुष्टे से बहुत विशेस है एक ऐसा समय है जब दुनिया भारत की तरफ पहले से कहीं जादा उमीद और भरोसे के साथ देख रही है हमारी यहां कहा गया है ना दैन्यम ना पलायनम यानी चुनावती कितनी भी मुश्किल हो हमें खुद को कमजोर नहीं समझना चाहिए और नाहीं चुनावती से डर कर पलायन करना चाहिए कोरोना के दोरान भारत के ज्ञान विज्ञान हमारी टेकनोलोजी ने न सिर्फ खुद को साबित किया है बलकि खुद को इवॉल्वी किया है एक समय था जब हम स्मॉल पोक्स के टीके के लिए भी दूसरे देशों पर निरफ़ते एक समय ये भी है जब हम दुनिया के अनेकों देशों को मेड इन इंडिया कोरोना वेक्सिन दे रहे हैं कोरोना के दोरान भारत ने जो सॉलूशन्स दिये वो आज पूरी दुनिया के लिए प्रेरणा है और जैसा अभी आप सब साथियों को मुझे सुनने का मोका मिला कुछ सीज ने जो बताया इसमें भी भारत की आईटी इंडिस्ट्री ने कमाल करके दिखाया है वेन दे चिप्स वेर डाउन यॉर कोर केप तिंग्स रनिंग जब पूरा देश घर की चार दिवारी में सिमट गया था तब आप गर से ही इंडिस्ट्री को स्मूदली चला रहे थे बीते साले आंकडे दुनिया को भले ही चकित करते हो आपकी क्षमताओं को देखते हुए भारत के लोगों को ये बहुत स्वाभाविक लगता है सात्यों ऐसे स्थिती में जब हर सेक्टर कोरोना से प्रभावित था तब भी आपने करीब तू परसेंट की ग्रोथ हासिल की जब दी ग्रोथ की आशंकाय जताई जा रहे थी तब भी अगर भारत की आईटी इनिस्ट्री अपने रिवन्यू में चार बिलियन डॉलर और जोडे तो ये सचमुच में प्रसमसनिय हैं और आप सारी टीम अभिनंदन के अधिकारी हैं इस दौरान लाखों नए रोजगार देकर आईटी इनिस्ट्री ने सित्ध किया है कि वो भारत के विकास का मजबुत पिलर क्यों है आज तमाम डेटा हर इंडिकेटर ये दिखा रहे हैं कि आईटी इंडिस्ट्री का ये ग्रोथ मोमेंटम ऐसे ही नई बुलंदिया छूने वाला है साथियों नया भारत हर भारतवासी प्रगत्य के लिए अधीर है हमारी सरकार नय भारत के भारत के युवाओं के इस भावना को समझती है 130 करोड से अधिक भारतियों के आकांग्षाएं हमें तेजी से आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है नय भारत से जूड़ी अपेक्षाएं जितनी सरकार से हैं उतनी ही आप से भी है देश के प्राइवेट सेक्टर से भी है साथियों आरत की आईटी इंडिस्ट्री ने अपने फूर्प्रिंट्स ग्लोबल प्रेट्परोंग पर बर्सों पहले जमा दिये थे पूरी दुनिया को हमारे भारतिय एक्सपोर्ट हमारे एक्सपोर्ट सर्विसीज और सॉलुशन देने में नेत्रुत्व कर रहे थे योगदान दे रहे थे लेकिन कुछ कारण रहे कि भारत का जो विशाल डोमेस्टिक मार्केट है उसका लाप आईटी इंडिस्ट्री को नहीं मिल पाया इस वज़े से भारत में डिजिटल डिवाइड बढ़ता गया एक तरफ से हम कहते हैं और हम कह सकते हैं दिया तले अंधेरा वाली बात हमारे सामने थी हमारी सरकार की नीतियां और निर्णे गवाँ है कि कैसे बीते वर्षों में हमारी सरकार ने इस एप्रोच को बदल दिया है सातियों हमारी सरकार भी ये बलीभाती जानती है कि बंधनों में भविश्की लेडर्सिप दिख्षित नहीं हो सकती और इसलिए सरकार द्वारा टेक इंडस्ट्री को अनावश्यक रेगुलेशन से बंधनों से बाहर निकालने का प्रयास किया जा रहा है नेशनल डिजिटल कम्यूनिकेशन पॉलिसी एक ऐसा ही बड़ा प्रयास था भारत को ग्लोबल सौब्वेर प्रोडक्ट हब बनाने के लिए नेशनल पॉलिसी भी बनाई गई सुधारों का ये सिलसिला कोरोना काल में भी जारी रहा कोरोना काल में ही अधर सर्विस प्रोडर ओएस पी गाइडलाइन्स को जारू की गया गया अभी जिसका आपकी चर्चा में उलेक भी हुआ इससे नई परिस्थितियों में आपके लिए काम करना आसान हुआ आपके काम को कम से कम रुकावड का सामना करना पड़ा आज भी जैसे आप में से कुछ मित्रों ने बताया कि 90 परसंट से जादा लोग अपने घरों से काम कर रहे इतना ही नहीं कुछ लोग तो अपने मुल गाउं से काम कर रहे हैं दिखिए अपने आप में एक बहुत बड़ी ताकत बनने वाला है 12 चेंपियन सर्विस सेक्टर्स में इन्फरमेशन टेक्लोलोजी को भी सामिल करने का लाब भी आपको होना शुरू हुआ है साथ यो दो दिन पहले ही एक और महत्वपूर्ण पॉलिसी रिफर्म किया गया है जिसका आप सभी ने भी स्वागत किया है मैप और जियो स्पेशल डेटा को कंट्रोल से मुक्त करके इसको इंडिस्ट्री के लिए खोल देना एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है एक ऐसा कदम है जो इस फॉर्म की थीम जो है शेपिंग दे फ्यूचर टरवर्ड से बेटर नॉर्मल मैं समझता हूँ इसके साथ है एक प्रकार से आपकी समीट का पुर्वस्रम का जो काम है वो सरकार है कर दिया है यह ऐसा कदम है जो हमारे टेक्स ट्राटप इकोसिस्टिम को सास्वत करने वाला है ससक्त करने वाला है यह ऐसा कदम है जो सिर्फ आईट इंडिस्ट्री नहीं बलकि आत्म निर्भर भारत में व्यापग मिशन को मजबुद बनाता है मुझे आध है आप मैंसे अनेक एंटर्पर्णर्स मैप्स और जीयो स्पेशल डेटा से जूड़े रिस्ट्रिक्शन और रेट टेप से जूड़ी बाते अलग-अलग फरंपर रखते रहें और मैं एक बार पता दूँ इन सारे विश्यों में सबसे बड़ा जो एक प्रकार से रेड लाइट दिखाये जाता था वो सिकुरूटी से संदर भी होता था कि यह चीजें अगर खुल जाएगी सिकुरूटी को संकट हो जाएगा यह मार मार आता था लेकिन सिकुरूटी के इस्यूस को भी हंडल करने के लिए आत्मविश्वास बहुत बड़ी ताकत होता है और आज भारत आत्म विश्वास से भरा हुआ है। सीमा पर हम देख रहे हैं। और तभी इस प्रकार के इन दिरने भी संभव होते हैं। को विश्वास हैं कभी ये निर्ने करने के बाद भी हम देश को सुरक्षित भी रख बढ़ेंगे और देश के नवजवानों को विश्व के अंदर अपना लोहा मनवाना के लिए अवसर भी देंगे साथियों मेरी भी जब आप जैसे साथियों के साथ चर्चा होती थी तो इस समस्या का एहसास मुझे होता था अपने युवा उद्देमियों को हमारे स्टार्ट अप्स को दुनिया में पैदा हुए नए अवसरों का लाप उठाने के लिए पूरी आज़ाद ही मिलनी चाहिए इसी सोच के साथ ये फैसला लिया गया है सरकार को देश के नागरिकों पर हमारे स्टार्ट अप्स पर और इनोवेटर्स पर पूरा भरोसा है इसी भरोसा के साथ सेर्फ सर्टिफिकेशन को प्रोसाइद किया जा रहा है साथियों बीते छे सालों में आईटी इंडस्ट्री ने जो प्रोडक्स जो समाधान तयार किये हैं उनको हमने गवन्नेंस का महतोपुण हिस्सा बनाया है विशेश तोर पर डिजीटल इंडिया ने डिजीटल टेकनोलोजी ने सामाने से सामाने भारतिय को ससक्त किया है डेटा को भी डेमोक्रिटाइज किया गया है और लास्ट माइल सर्विस डिलेवरी भी प्रभावी हुई है आज सेंकडो सरकारी सर्वेसिस की डिलेवरी ओनलाइन की जा रही है गवर्नेंस में टेकनोलोजी के प्रभावी उप्योग से गरीब और मद्यमबर को सुभीदा के साथ-साथ करप्शन से भी बड़ी रहात मिली है हमारे फिंटेक प्रोड़क्स और यूपी आई जैसे डिजिटल प्रेस्फोर्म की चर्चा तो आज कुरी दुनिया में है वर्ल बैंक समेथ इसके सामर्थ की चर्चा कर रहे हैं कैसे तीन चार साल के भीतर भीतर एक हैविली कैस्ट डिपेंडेंट सुसाइटी उससे हम लेज कैस सुसाइटी के तरफ मकमता पुर्वग बढ़ चले हैं यह हमारे सामने है जितना डिजिटल प्रांजिक्शन जादा होता जा रहा है काले धन के स्रोथ उतने ही कम हो रहे है जैम ट्रिनिटी और डिवीटी के कारण ही आज गरीब के हक की पाई पाई उस तक बिना किसी लिकेज के पहुँच पा रही है साथियों ट्रांस्परंसी यानि पारदर सिता गुड गवननेंस की सबसे एहम शर्त होती है यही बडलाव अब देश की शांसनी ववस्ता में हो रहा है यही कारण है कि हर सर्वे में भारत सरकार पर जनता का भरोसा लगातार मजबुत से मजबुत हो रहा है अब सरकारी कामकाज को सरकारी रजिस्ट्रों से बहार निकाल कर डैस्बॉर्ड पर लाया जा रहा है प्रयास यह है कि सरकार और सरकारी विभाग के हर गतिविदी को देश का सामान्य नागरिक अपने फोन पर देख सके जो भी काम हो वो देश के सामने हो साथियों गवर्मेंट प्रोकॉर्मेंट को लेकर पहले कैसे कैसे सवाल उड़ते थे यह हम वेश कौन है जो नहीं जामता है हम भी तुछत चर्चा में भोह ही बोलते थे हम भी भी सुनते थे हम भी चिंताव्यक्त करते हैं, अब आज डिजिटल टेक्नोलोजी का उप्योग करते हुए, पूरी पारदर्सिता के साथ, गवर्मेंट ये मार्केट प्लेस याने GEM के जरिये खरीद की जा रही है, आज ज़्यादातर सरकारी टेंडर ओनलाइन मंगाए जाते हैं, हमारे इंफ्रासेक्टर से जूड़े प्रोजेक्स हो, या गरीबों के घर हार प्रोजेक्स की जीयो टेकंग की जा रही हैं, ताकि वो समय पर पूरे किया जा सके, यहाँ तक की, आज गाउनों के घरों की मैपिंग, ड्रोन से की जा रही है, टेक्स से जूडे मामलों में भी human interface को कम किया जा रहा है faceless व्यवस्ता भिख्षित की जा रहे है technology से सामान्य जन को तेज, सटीक और पारदर्ची व्यवस्ता देना ही तो minimum government, maximum governance मेरी दरश्ती वही उसका मडलब है साथियों, आज विश्व में जो भारतिय टेकलानोजी की छवी है जो पहचान है उसे देखते हुए देश को आपसे बहुत जादा उमीद है बहुत जादा पेक्षाय है आपने ये सुनिशित किया है कि हमारी टेकनलोजी जादा से जादा made in India हो मेरा आपसे आग्र है कि आपके solutions आपके solution में भी अब make for India की छाप होनी चाहिए अगर हमें multiple domains में Indian technology leadership की और आगे बढ़ना है इस momentum को बनाए रखना है तो हमें अपनी competitiveness के नए माबदन बनाने होगे हमें अपने आपसे स्परधा करने ही होगी ग्लोबल टेकनोलोजी लीडर बनने के लिए इनोवेशन और एंटरप्राइज के साथ ही भारतिय आईटी सेक्टर को culture of excellence और institution building उस पर भी उतना ही ध्यान देना होगा ऐसे मैं मेरे मेरा अपने start-up founders के लिए एक विशेश संदेश है खुद को सिरफ valuations और exit strategies तक ही सिमित मत करिए think how you can create institution that will outlet this century think how you can create a world class product that will set the global benchmark excellence there can be no Понäs on these twin goals for without them we will always be a follower and not a global leader साथ यों इस वर्ष हम अपनी आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं यह बहुत सही समय है नए लक्ष बनाने का उन्हें प्राप्त करने के लिए पूरी ताकत लगा देने का अपसे 25-26 साल बाद जब भारत अपनी सोतंतरता के सो वर्ष मनाएगा जब हम सेंचुरी सेलिब्रेट करते होंगे तब कितने नए वर्ल क्लास प्रोड़क्स हमने दिये होंगे कितने ग्लोबल लीडर्स हमने बनाए होंगे ये सोच कर हमें अभी से काम करना होगा आप लक्ष तय करिये देश आपके साथ है भारत की इतने बड़ी आवादी आपकी बहुत बड़ी ताकत है बीते महिनों में हमने देखा है कि कैसे भारत के लोगों में टैक्स सॉलूशन्स के लिए बेसबरी बड़ी है लोग नए Tech Solutions का इंतजार कर रहे हैं लोग नए चीज़े ट्राइ करना चाहते हैं और खासकर भारतिये Applications के लिए तो उनमें एक उत्सा है देश मन बना चुका है आप भी मन बनाएगे साथिकों 21 सदी में भारत की चुनोतियां और उसके समाधान के लिए Pro-Active Technological Solutions देना IT इंडस्ट्री, Tech इंडस्ट्री, इनोवेटर्स, रिसर्चर्स, यंग माइन्ड इनका बहुत बड़ा दाईप है अब जैसे हमारी खेती में पानी और फर्टिलाइजर की जरूरत से जादा उपयोग से बहुत बड़ी समस्या आती है क्या इंडस्ट्री को ऐसे स्मार्ट टेक्नोलोजी के लिए काम नहीं करना चाहिए जो आर्टिफिशल इंट्रिजेंस का उपयोग करते भिए हर फसल में पानी और फर्टिलाइजर की जरूरत के बारे में किसान को बता सके सिर्फ टेक्नोलोजी बनाने भर से काम नहीं चलेगा इसको भारत में मास्ट लेवल पर एड़ॉप की किया जा सके ऐसे सॉलूशन हमें त्यालास करने हैं इसी तरफ हेल्थ और वैलनेस के डेटा की ताकत से गरीब से गरीब को लाप कैसे मिले इसके लिए भी आज भारत आपके तरफ देख रहा है टेली मेडिसीन को प्रभावी बनाने के लिए भी आपसे बहतरिन सॉलूशन की उमीद देश कर रहा है साथियों सिक्षा और स्किल डवलप्मेंट को लेकर भी टेक इंडिस्ट्री को ऐसे समाधान देश को देने होंगे जो देश की बड़े से बड़ी आबादी को सुलब हो आज देश में अटल टिंकरिंग लैब से लेकर अटल इंक्यूबेशन सेंटर तक टेक्नलोजी के लिए स्कूल कॉलेज में ही महोल बनाया जा रहा है नई नेशनल एडुकेशन पॉलिसी में एडुकेशन के साथ साथ स्कीलिंग पर भी उत्रा ही जोर दिया गया है ये प्रयास इंडिस्ट्री के सहीयोग के विरा सफल नहीं हो सकते एक बात मैं ये भी कहूँगा कि आप अपनी CSR एक्टिविटीज के आउटकम पर फिर ध्यान दीजिए अगर आपकी CSR एक्टिविटीज का फोकस देश के पिछडे क्षेत्रों के बच्चों पर होगा आप उन्हें डिजिटल एजुकेशन से ज़्यादा जोडेंगे उनमें एनालेटिकल थिंकिंग लेटरल थिंकिंग डेवलप करेंगे तो ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होंगा सरकार अपनी तरफ से प्रयास कर रही है लेकिन इसमें आपका साथ मिलना तो मैं समता हूँ बात कहां से कहां ले जा सकती है इंडिया इन और शॉर्ट अफ आइडियास इन नीड्स मेंटर्स को कैन हेल्प टर्न आइडियास इंटू रियालिटी साथियो आत्मंदिर भर भारत के बड़े सेंटर आजदेश के टियर टू टियर थ्री शहर बनाते जा रहे हैं यही छोटे शहर आज आइटी बेस्ट टेक्नोलोजी की डिमांड और ग्रोथ के भी बड़े सेंटर बनते जा रहे हैं देश के इन छोटे शहरों के युवा अध्गूत इनोवेटर्स के रूप में सामने आ रहे हैं सरकार का फोकस भी इन छोटे शहरों में बहतर इन्फासेटर के निर्मान पर है ताकि वहां रहने वाले देशवासियों के साथ साथ आप जैसे उद्यमियों को भी असुविदा ना हो जितना अधिक आप इन छोटे शहरों कश्मों के ओर जाएंगे उतना ही अधिक उनका विकास होगा साथियों मुझे विश्वास है कि आने वाले तीन दिनों में आप बर्तमान और भविश्के ऐसे ही समाधानों पर गंबीर चर्चा करेंगे कि सरकार हमेशा की तरह आपके सुझाओं पर गंबीरता से विचार करेंगे और मैं एक बात जुरू कहना चाहूंगा पिछले बार 15 अगस को लाल के लिए से जब मैं बात करा था आपने सुना था मैंने देश के सामने एक लक्ष रखा था कि एक हजार दिन में हिंदुस्तान के छे लाग गाउं में आप्टिकल फाइबर नेटवर्क का काम पूरा करना है अब एप्टिकल फाइबर नेटवर्क यह तो एक स्केलेटन हो जाएगा और मैं पिछे लगा हूं तो साइध हम कर भी लेंगे राज्य भी इसमें हमारे साथ जुड जाएंगे लेकिन उसके बात का जो काम है न वो आपके दिमाग से जुड़ा हुआ है आप्टिकल फाइबर नेटवर्क का इंफास्रेक्चर हिंदुस्तान का गरीब भी गरीब इसका उप्योग कैसे करे है यूजर फ्रेंडली नए ने प्रोड़क कैसे आए गाउं का व्यक्ति भी सरकार से बाजार से बढलाव से शिक्चा से आरोगे से कैसे जुड़े यह स् उसकी जिन्दगी बदलने का एक बहुत बड़ा रास्ता कैसे बना सकता है यह काम अभी से आपके हाँ छोटे-छोटे स्टार्ट अप्स ऐसी प्रोड़क लेकर क्या है कि गाउं में उप्टिकल फाइबर पहुंचा कि गाउं की इन दस जर्यों आते हैं पूरी हो जाएगी गाउं के अंदर अप्टिकल फाइबर पहुंचा गाउं के बच्चों के जीवन में यह चीज बड़ाव लाने के लिए मेरे पास रेडी है आप देखे कितना बड़ा उसर है कितना बड़ा उसर है और इसलिए मैं आपको निमंतर देता हूं कि सरकार इस काम को कर रही है वो अम्रुत देश को काम आएगा इसी एक पेक्षा के साथ मेरी आप सबको बहुत बहुत चुप काम नाएं बहुत बाद धनिवाद दानिवाद एक सब्सक्राइब जाएं एक ख़ोन आपको नगारम अधूसरें प्रोक्रसब्स कोल 040-271-468-99-040-271-486-99